भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज ने रविवार को एशिया कप फाइनल की प्लेयर ऑफ the match की इनामी राशि के तौर पर मिले पाँच हजार डॉलर श्रीलंकाई मैदानकर्मियों को दिए, जिन्होंने बारिश से बाधित पूरे टूर्नामेंट में खूब मेहनत की। सिराज ने मैच के बाद कहा, ये नकद पुरस्कार ground staff के लिए है, वे इसके हकदार है, उनके बिना ये टूर्नामेंट संभव नहीं था। बात करें मैच की तो एशिया कप के फाइनल मुकाबले में भारत ने श्रीलंका को दस विकेट से हराया। छह विकेट लेने वाले मोहम्मद सिराज की तूफानी गेंदबाजी के दम पर भारत ने श्रीलंका को मात्र पचास रन पर ऑल आउट कर दिया। आसान लक्ष्य पीछा करते हुए भारत ने सैंतीस गेंद में मुकाबला जीतकर आठवीं बार एशिया कप अपने नाम कर लिया। मोहम्मद सिराज ने कहर बरपाते हुए सात ओवर में इक्कीस रन देकर छह विकेट चटकाए। बारिश के अनुमान के बावजूद श्रीलंका ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी का फैसला किया। मैच तीन बजे की बजाय बारिश के कारण चालीस मिनट विलंब से शुरू हुआ। बारिश तो खत्म हो गया, लेकिन श्रीलंकाई बल्लेबाजों को सिराज के रूप में एक दूसरे ही तूफान का सामना करना पड़ा। उनकी गेंदबाजी के सामने श्रीलंका की टीम पंद्रह दशमलव दो ओवर ही टिक सकी, जो भारत के खिलाफ वनडे में उनका दूसरा न्यूनतम स्कोर था। सुपर फोर चरण के आखिरी मैच में बांग्लादेश से हारने वाले भारत ने बिना कोई विकेट गंवाए छह दशमलव एक ओवर में लक्ष्य हासिल कर लिया। इससे पहले एशियाई क्रिकेट परिषद के प्रमुख जय शाह ने भी कैंडी और कोलंबो में मैदानकर्मियों के लिए पचास हजार डॉलर के इनाम का ऐलान किया था। बारिश के कारण एशिया कप का श्रीलंकाई चरण बाधित रहा। फाइनल में भी आउटफील्ड गीली होने से खेल देर से शुरू हुआ। भारत और पाकिस्तान के बीच पालेकल में पहला मैच बारिश की भेंट हो गया, जबकि कुछ और मैचों में नतीजा डकवर्थ लुईस प्रणाली पर निकला। लेटेस्ट स्पोर्ट्स न्यूज अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल में नए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।